वैसे कितना अच्छा होगा ना कि अगर आपको कोई बोले कि यार आप स्टडी करो और दूसरा हम आपको पैसे भी पे करेंगे स्टडी करने के लिए, आपका सारा खर्चा भी उस तरह मैनेज हो जाएगा। सोचो अगर ये ऑप्शन आपके सामने हो तो आप कौन सा ऑप्शन चूज़ करोगे, ये वाला कि जिसमें आपको पैसे मिल रहे हैं या वो वाला कि जिसमें आपको सब कुछ खुद से पे करना है। तो मैं उस्मान आपका welcome करता हूँ मेरे चैनल में, और अगर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चैनल के मैं आपके बारे में बता देता हूँ कि ये चैनल में व्लॉगिंग भी होती है, ट्रैवल वीडियोस भी होती हैं और इसके अलावा स्कॉलरशिप या study in italy के हवाले से ये सारी चीज़ें होती हैं। तो चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो आज का, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया, आज का टॉपिक हमारा यही है कि मैं आपको बताऊंगा कि इटालियन यूनिवर्सिटीज़ और दूसरी यूरोपियन यूनिवर्सिटीज़ या इसके अलावा दूसरी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें क्या डिफरेंस है। क्यों मैं हमेशा आपको एंगेज करता हूँ, प्रायोरिटी देता हूँ कि आप italy को सेलेक्ट करें अपने स्टडी के हवाले से। वो इसलिए क्योंकि italy वो कंट्री है जो आपको स्टडी एक तो फ्री देता है, दूसरा आपको वो पे भी करता है कि आप यहाँ पर स्टडी करें, चाहे वो आप मास्टर्स के लिए आ रहे हो, बैचलर्स के लिए आ रहे हो या फिर पीएचडी के लिए आ रहे हो। तीनों सूरतों में वो आपको पे करता है कि आप हमारे यहाँ स्टडी करें, हम आपका सारा खर्चा मैनेज करेंगे। ऑल्दो आपको हॉस्टल भी दिया जाता है कि आपको उसका भी खर्चा बच जाए। सोचो कि ये कितना बेस्ट ऑप्शन है एज़ कम्पेयर टू, मतलब अगर आप किसी और यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं। मानता हूँ कि दूसरे जो यूरोपियन यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जैसे कि जर्मनी, डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, यहाँ पर जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनमें कुछ यूनिवर्सिटीज़ में ऐसा होता है कि आपको फ़ीस पे नहीं करनी होती है, उनका कोई टैक्स वगैरह होता है वो इनिशियली आपको पे करना होता है। लेकिन बात वहीं आ जाती है, वहाँ के खर्चे आपको मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो कंट्रीज़ वेल सेटल्ड कंट्रीज़ है, उनमें आपको जॉब करनी पड़ती है, अपना घर खर्चा निकालना पड़ता है, सब कुछ करना पड़ता है। और यहाँ पर ऐसा होता है कि मतलब इनिशियली तो आपको खर्चा करना पड़ता है, लेकिन जब आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है तो आपका जो खर्चे का जो बर्डन है ना वो कम हो जाता है। तो आप सोचो कौन सा बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। मुझे ये ऑप्शन कहाँ से मिला कि मतलब किस तरह से फ्री में स्टडी कर सकते हैं, तो मैं आपको एक स्टोरी बताता हूँ। सीन ऐसा हुआ था कि मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था पाकिस्तान में, अपनी स्टडी मेरी कंटिन्यू थी, लेकिन उस वक्त फ़ीस बहुत ज़्यादा थी और फ़ीस निकालना, फ़ीस मैनेज करना, अपने खर्चे मैनेज करना एक बहुत ही मुश्किल काम था, क्योंकि आपको पता है हालात क्या चल रहे हैं और स्टूडेंट लाइफ में आपने अपनी फ़ीस निकालना और अपने खर्चे वगैरह चलाना जॉब के साथ वगैरह इस तरह काफ़ी मुश्किल होता है। मैं जा रहा था, मैंने एक पम्फलेट वगैरह, एक एडवर्टाइजमेंट देखी जिसमें लिखा हुआ था study in Italy free, stipend वगैरह, एकोमोडेशन फ्री, सब कुछ। मेरा सिर्फ नोटिस एक ही चीज़ पे गया, फ्री। मैंने बोला कि यार ऐसा कौन सा कंट्री है जो आपको फ्री में पढ़ा रहा है। मैंने ये बात अपने फादर से डिस्कस की, अपने जानने वालों से डिस्कस की, उन्होंने बोला नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है, सब फेक होता है, कोई कौन ऐसा कंट्री जो आपको अपने पास बुलाएगा, फ्री में आपको स्टडी देगा।
मेरे दिमाग में वो बात बैठ गई कि नहीं, ऐसा तो हो सकता है। मैं गया उनके ऑफिस में, मैं आपको कंसल्टेंट की बात बता रहा हूँ। तो मैं गया उनके ऑफिस में और उनसे मैंने बात की कि मैं पढ़ना चाहता हूँ फ्री में, मेरी इतनी रेंज नहीं है कि मैं इतनी इतनी फ़ीस पे कर सकूँ, बाहर पढ़ने का मेरा दिल है, लेकिन वहाँ पे जो फीस होती है 8-8 लाख 10-10 लाख, वो नहीं हो सकती पे। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आप इतने इतने पैसे हमें पे कर दें तो हम आपका एडमिशन करा देंगे, आपकी सारी चीज़ें हम सेट करा देंगे। मैंने बोला यार इतने पैसे तो अभी तो है नहीं, अब क्या किया जाए। चले गए घर मायूस हो गए। लेकिन वो बोलते ना कि अल्लाह की ज़ात से उम्मीद होती है, नीयत पर सारा काम होता है। नीयत थी मेरी बाहर पढ़ने की, तो रिसर्च की इस बारे में कि किस तरह से फ्री स्टडी हो रही है, सारी चीज़ें वेरिफिकेशन की, ये वो सब पूरा प्रोसेस किया। उसके बाद आपका भाई यहाँ पर, अल्लाह का शुक्र है। तो फिर मैं आपको वही बता रहा हूँ कि अगर आपकी रेंज है, क्योंकि बात आती है कि हम क्यों पढ़ें italy में, हम दूसरे यूनिवर्सिटी में भी जा सकते हैं, दूसरे कंट्री में भी जा सकते हैं। हाँ बिल्कुल जा सकते हो। मैं आपको उस वक्त रिकमेंड करूँगा लाइक is my condition कि अगर आपके पास इतना पैसा नहीं है कि आप इतनी इतनी फीस पे कर सको, तो ये बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। और अगर आपको फैमिली सपोर्ट है, मतलब आपकी बैक बहुत मजबूत है, आपके बैंक में इतना पैसा रखा हुआ है कि आपको बोलते हैं कि ठीक है भाई आप जाओ पढ़ने के लिए, 20 लाख रुपए 10 लाख रुपए फीस है, कोई मसला नहीं है, हम पे कर, ठीक है। फिर italy आने की बेवकूफ़ी मत करना। अगर आपके पास इतना पैसा है तो फिर italy मत आना, किसी अच्छे कंट्री में जाना, क्योंकि यहाँ पर जो 10 साल लगाओगे तब जाके आप कुछ बनोगे, तो उन वेल सेटल्ड कंट्री में आप 5 या 6 साल में वो चीज़ अचीव कर लोगे। तो ये दो ऑप्शन है, अगर पैसा है अच्छे कंट्री में जाओ, अगर पैसा नहीं है तो italy बेस्ट ऑप्शन है, ये बेहतरीन ऑप्शन है। आपको ये क्या से क्या दे देता है, आपको हर चीज़ हर सहूलत देगा, तो यार फिर तो क्या चाहिए। और अब बात आती है कि किसी भी कंट्री के प्रॉस एंड कॉन्स। तो मैंने आपको फ़ायदे तो बता दिए क्या क्या फ़ायदे हैं italy में स्टडी करने के। अब बात आती है कि नुकसान। ये नुकसान तो नहीं बोलेंगे, मतलब क्या क्या मुश्किल है। पहला ये है कि यहाँ पर जॉब इशू है, ठीक है। ये मत सोचना कि जॉब जाते के साथ मिल जाएगी, मिलती है, काम सब करते हैं यहाँ पे। मैं यहाँ पर हूँ तो अपना खर्चा चला रहा हूँ ना, तो काम सब करते हैं। Job issue. दूसरा लैंग्वेज बैरियर, इंग्लिश नहीं आती यहाँ पे, बहुत मैनेज करना पड़ता है आपको बहुत। अगर आप लकी हो कि आपको कोई इंग्लिश में बात करने वाला मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट लैंग्वेज को प्रायोरिटी दी जाती है इटालियन। अगर आप आके इटालियन सीख लेते हो तो आपका पहला मसला भी हल हो जाता है जॉब का, आपको जॉब मिल जाती है, ठीक है।
तो ये दो प्रॉब्लम्स हैं। दूसरा ये कि आप स्कॉलरशिप पर रिलाई करके कभी मत आना, ठीक है। अगर आप ये कहते हो कि मैंने स्कॉलरशिप अगर मिलेगी तो मैं जाऊंगा, या फिर टोटली सारी चीज़ें मैनेज कर लो स्कॉलरशिप की बेस पर कि मेरी सारी प्लानिंग है, ये मिल जाएगा वो मिल जाएगा, इतना पैसा आ जाएगा तो मैं ये कर लूँगा, ऐसा मत करना। अगर अल्लाह ना करे स्कॉलरशिप नहीं मिली तो क्या करोगे? ये सोच कर आना कि यार मुझे बाहर निकलना है, मैं बाहर अगर निकल गया तो मैं कर लूँगा, अगर स्कॉलरशिप नहीं मिली या कुछ भी हुआ तो मुझे मैनेज करना आता है, मैं किस तरह अपना खर्चा चलाऊंगा, ये मेरा काम है। और फीस भी इतनी कोई ज़्यादा नहीं होती है, डिपेंड करता है आपकी फील्ड्स पर। तो फीस भी अगर 1000, 1500, 1200 इस तरह होती है, वो भी मैनेज हो जाती है। वो भी आपको कुछ ना कुछ तरीके पता चल जाते हैं कि किस तरह की अपनी फ़ीस कम करानी है, किस तरह से डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, सारी चीज़ें जब आओगे ना तब पता चल ही जाएगा आपको। तो I think कि ये इतने कोई बड़े मसले नहीं है, वो कहता है ना।
सह लेंगे थोड़ा सा।
तो I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आप मेरी बात से एग्री करते होंगे। अगर आप एग्री नहीं करते तो कमेंट में बताना कि नहीं यार आपने ये सही नहीं कहा, और अगर एग्री करते हो तो भी कमेंट कर देना ताकि मुझे लगे कि हाँ यार मेरी बातों से किसी को कोई फ़ायदा हो रहा है। तो अपना ख़ास ख्याल रखिएगा, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।